कोई भी बैच लोगे तो उस बैच में क्या फर्क है वो मैं बता रहा हूं। तो देखो कवरेज दोनों में सेम है, आप रेगुलर बैच लीजिए या Exam-Oriented बैच लीजिए, जो 100% कवरेज है वो दोनों में होता है। एक फर्क जो मैंने बताया कि रेगुलर बैच में हम Bare Act की बुक है उसको साथ में लेके चलते हैं कि जहां जहां पे हमको नीड लगती है कि इस सेक्शन को एनालाइज करना Bare Act से ज्यादा ज-, जरूरी है, तो हम क्या करते हैं Bare Act से उस सेक्शन को एनालाइज करते हैं। फिर हम क्या करते हैं कॉम्पैक्ट 2.0 पे आते हैं, फिर अपन कंपाइलर पे आते हैं। तो कुल मिला के आपके जो बुक के सेट कितने मिलेंगे रेगुलर वाले में, आपको Bare Act का बुक मिलेगा जो, जो टॉपिक ज्यादा रिलेवेंट लाइक असेसमेंट है, तो असेसमेंट में कैसा होता है Bare Act की लैंग्वेज अपने को देखनी चाहिए, या कैपिटल गेन है, पीजीबीपी है, तो जहां पे ऐसे टॉपिक्स है जहां पे Bare Act की लैंग्वेज है ज्यादा रिलेवेंस बन जाता है उसका, तो उसके लिए हम यहाँ पे Bare Act वाला जो बुक है वो देते हैं सम टॉपिक का। उसके साथ में आपको कॉम्पैक्ट मिलेगा 2.0 और कंपाइलर मिलेगा। बट आप अगर Exam-Oriented की बात करोगे तो उसमें जो Bare Act वाला बुक है वो नहीं मिलता है, उसकी जगह आपका कॉम्पैक्ट 2.0 रहेगा और कंपाइलर रहेगा। उसके साथ साथ में सर ड्यूरेशन में कितना फर्क है दोनों ही बैच में, तो अगर मैं ड्यूरेशन की बात करूं तो आपका रेगुलर बैच 210 से लेके 220 आवर्स के करीब रहेगा, मीन्स अप्रोक्स आपका 70 टू 75 लेक्चर रहता है और हर लेक्चर आपका 2 घंटा 40 मिनट, 2 घंटा 50 मिनट के आसपास का है। तो आप अगर आप देखोगे तो यहाँ पे 210 से लेके और 220 आवर्स का जो है वो टोटल ड्यूरेशन है बैच का। बट वही अगर अपन Fast Track Exam-Oriented बैच की बात करेंगे तो इसका जो है वो 150 से लेके और 155 आवर्स का आपका ड्यूरेशन रहेगा।